स्वागता दोस्तो एसके टेट बजर चैनल पे आई होप आप ठीक होंगे इस वीडियो में हम दोस्तो जानेंगे बुक्स और उथरस के बारे में जो की एक जनुवरी से लेकर 31 मार्ज तक की है एकजाम में इनसे यांसे एक यां दो कुस्टन जरूर पूछे जाते हैं इसलिए आप वीडियो को इन तक जरूर देखिएगा इस वीडियो की पीडियो आपको डिस्क्रप्शन बॉक्स में मिल जाएगी वाँसे आप डाउनलोड कर सकते हैं आप इस चैनल पे नए हैं तो वीडियो को लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें पहली बुक के बारे देखते हैं दोस्तो अमिशा ने बुक रिलीज की है करम युद्धा गरंत तो यह किस पॉलिटिशन की लाइफ इस्ट्री के बारे में है अप्षन फर्स्ट है दोस्तो राजीव गांदी, सैकिंड अटल वहरी वाजपई, थाड है मनमहोन सिंग, फूर्थ है नरेंदर मोडी तो दोस्तो जो फूर्ठ उप्षन है वो सही है नरेंदर मोडी नेक्स्ट बात करें दोस्तो ट्विंकल खना को अभी popular best fiction अवार्ड मिला है तो ये किस novel के लिए मिला है उनको तो फर्स्ट option है दोस्तो जो सही है पजामस are forgiving इसके लिए ट्विंकल करना को ये अवार्ड मिला है नेक्स्ट दोस्तो थीम पुच्चिया दोस्तो 28th edition of New Delhi World Book Fair की तो इसकी थीम है दोस्तो second option गांधी दा राइटर्स राइटर नेक्स्ट है दोस्तो दा winning sixer leadership lesson to master released by अनिल कुम्बले तो ये किसने लिखिया दोस्तो बुक तो ये लिखिया दोस्तो third option है डवली वी रमन ने इन्होंने ये बुक लिखिया रिलीज किया दोस्तो अनिल कुम्बले ने जो हमारे पूर क्रिगेटर है नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तो तो दोस्तो ये लिखिया बुक हमारे first option है दोस्तो हरी हर्न बाला गौपाल ने नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तो नेम दा ओथर ओफ दा बुक Human Dignity A Purpose in Prepetuity रिलीज़ बाइ फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंग तो दोस्तो ये वेरी वेरी इंपोर्टन बुक है क्योंकि इसे रिलीज किया है प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंग ने फ्रोम इंडिया टू contemporary world ये किस ने लिखी है दोस्तो ये लिखी है second option है दोस्तो अलेस्टर सिलिशेर ने ये बुक लिखी है नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तो विच कंट्री विल बी दा गेस्ट ओफ दा ओनर एट 20,022 न्यू डेली वर्ड बुक फेर तो दोस्तो जो अभी निव डेली में बुक फेर होने वाला है तो वहां पे गेस्ट कोन है फर्स्ट ओप्शन है दोस्तो मालदुष, second है United Kingdom थर्ड ओप्शन है फरांस फॉर्थ है United States तो दोस्तो थर्ड ओप्शन है वो फरांस पेंड बाई है मिंद्रा कुमार रॉय दोस्तो जो रात्र कुलकत्ता थी उसकी ये ट्रांसलेटर है बुक कलकत्ता नाइट्स इसे इंग्लिश में ट्रांसलेट किसे ने किया है फर्स्ट ओप्शन है सचिन कुंदलाकर, second है वीवेक, सानबाग थर्ड है रजट चोधरी, fourth option है none of the above तो दोस्तो थर्ड अप्शन है रजट चोधरी ने इस बुक को ट्रांसलेट किया है इंग्लिश में नेक्स्ट है अमेरिकन ओथर हाईजीन्स कलरक who passed away recently is famously known as तो दोस्तो ये बहुत बड़ी लेक्र का है तो ये अभी इनको और भी नाम से जाना जाता है इनका ध्यान तो गया तो वो किस नाम से जाना जाता है first option है queen of writing, second है queen of thrill third option है queen of suspense fourth है queen of love तो दोस्तो जो third option है वो सही है queen of suspense के नाम से इनको जाना जाता है ये एक American writer है दोस्तो इन्होंने काफ़ी famous book लिखी है दो काफ़ी famous book है इनकी a stranger is watching and next है दोस्तो lucky day तो ये दोनों आप याद रख सकते हैं exam में पूछ सकते हैं इनके बारे next है दोस्तो who has won first mathra boomie book of the year 2020 award given by kerala based malayalam newspaper for translation of book blue is like blue तोस्तो ये किसने award जीता है first option है विनोद कुमार शुकला second है माधुरी विज़ा है third है जीत थलाई fourth है अनिता दसाई तो दोस्तो जो first option है इसका सही है विनोद कुमार शुकला नहीं ये award जीता है next है दोस्तो vice president ब्यांके नेडू has released a book a child of destiny which is the autobiographer of दोस्तो ये vice president ब्यांके नेडू ने book release की है तो इनका autobiographer कौन है इसका जो option है दोस्तो वो है first option के नुरू रामक्रिशन रॉय ठीक है दोस्तो इन्होंने ये autobiography लिखी है next बात करते हैं दोस्तो who has authorized the book the thin mind map दोस्तो इसके option जो है वो है third option है धर्मेंदरा राई इन्होंने ये book लिखी है next बात करते हैं दोस्तो who has written the book messages from messengers इसके दोस्तो option है चेतनबग second है अनुरुदी रॉय थर्ड है विक्रम सेथ फॉर्थ है पृति केश और आफ तो दोस्तो जो fourth option है वो सही है इन्होंने ये book लिखी है next बात करते हैं दोस्तो who authored the book a commentary and judas on the air act 1981 which was released by हर्याना सेम मनोरलाल खटर तो ये भी important book हो जाती दोस्तो ये किसने लिखी है ये option एक है के के खंडेल वाल ने ये book लिखी है next बात करते हैं दोस्तो who unveiled the 64th edition of the book the reference annual इंडिया भारत 2020 published by publication division along with new media wing तो दोस्तो ये किसने publication की है ये third option है दोस्तो परकास जावेड कर जो हमारे minister of environment forest और climate change है next है दोस्तो name the person who authored the book who is भारत माता तो दोस्तो ये book किसने लिखी है who is भारत माता इसका option है विक्रम सेत, second है नुरीदी रॉय, third है परशोत्तम अगरवाल और fourth है सुधा मूर्थी third option है जो दोस्तो सही है परशोत्तम अगरवाल ने ये book लिखी है who is भारत माता next बात करते हैं दोस्तो दोस्तो ये book जिसके बारे बताती है वो बीजू पतनायक है उनके बारे पुछा है वो कौन सी स्टेट के former chief minister थे first option है केरला, second है वेस्टमगौल third है उडिसा, fourth है जारकन तो दोस्तो third option है वो सही है उडिसा इस book को दोस्तो रिलीज किया है उडिसा के CM जो अभी है नवीन पतनायक ने next बात करते हैं दोस्तो who is the author of the book death and inside story a book for all those who shall die first option है दोस्तो जग्गी वासुदेव second है शिरी शिरी रवी शंकर third है जारकनायक fourth है मुरारी बापू दोस्तो जो इसका first option है वो सही है इन्होंने ये book लिखी है जग्गी वासुदेव ने next बात करते हैं who is the author of the book the 12th commandment of being a woman इसके author है दोस्तो जो हमारा second option है तहिरा कश्यब ने ये book लिखी है next बात करते है name the person who has authored the book lady you are the boss ये book किसे ने लिखी है इसका जो third option दोस्तों गो सही है अपुरुआ परोहित ने next है name the person who authored the book title An Extraordinary Life A Biography of Manhor Parikar which is going to be published by Penguin Random House India in April 2020 तो इसे दोस्तों किसे ने लिखी है इसको first option है सद्गुरु पाटिल second है माया भूशन नगवेकर, third है शशी थरूर तो जोस्तों इसके जो first दो option है वो सही है बोथ A1 and 2 next बात करते है name the person who authorized the book my encounter in parliament तो दोस्तों यह भी very very important book है first option है हमिद अंसारी, second है डीराजा, third है बालचंदरा, मुनगेकर, fourth है सीताराम, यदुचरी तो third option है दोस्तों इसका वो सही है बालचंदरा ने यह book लिखी है next बात करते हैं who has written the book Invincible A Tribute to मनहुर पारिकर तो दोस्तों जो मनहुर पारिकर थे उनकी सालगिरह एक साल हो गया दोस्तों उनका दिहान तो उनकी याद में यह book लिखी है मनहुर पारिकर दोस्तों हमारे एक तो डिफेंस मिनिस्टर थे और दूसरे दोस्तों वो गोहा के सियम भी रह चुके है तो यह book किसने लिखी है दोस्तों फर्स्ट अप्शन है तरुन विजे सेकेंड एनिल बानी थर्ड है महिंदर सिंग महरा फूर्थ है जैरम रामेश तो दोस्तों यह इसका जो फर्स्ट अप्शन है वो सही है तरुन विजे ने यह book लिखी है नेक्स्ट है नेम दा परसन हो ओथराइज दा बुक मसीह मोदी ए टेल ओफ ग्रेट अक्सपेटेशन्स यह किसने लिखी है दोस्तों यह लिखी है फूर्थ ओप्शन हमारे तवलीन सिंग ने लिखी है दोस्तों नेक्स्ट है नेम दा परसन हो ओथर्ड दा बुक मेसिंग इन एक्षन दा प्रिजनर हो नेवर कम बैक तो यह दोस्तों लिखी है हमारे प्रकाश कृष्णा मलोत्रा ने फूर्थ ओप्शन है दोस्तों प्रकाश कृष्णा मलोत्रा ने ये बुक लिखी है नेक्स्ट है नेम दा परसन हो एज रिटन दा बुक टाइटल लिगेसी ओफ लर्निंग तो यह लिखी है दोस्तों तो सैकेंड ओप्शन है वो सही है सवीता चाबडा ने ये बुक लिखी है नेम दा परसन हो ओथर्ड दा बुक टाइटल दा डेथ ओफ जिसस वेरी वेरी इंपोर्टन थे दोस्तों यह भी इसका जो लिखी है दोस्तों यह फॉर्थ ओप्शन है अपने दोस्तों के साथ और अगर आपने चैनल सस्क्राइब नहीं किया है वो भी आप जरूर करें ओके थैंक्यू दोस्तों